Hello friends, BEd versus BTC से रिलेटेड जो है आप लोग अपडेट मांग रहे हो कि कल जब दो दो केसेस की सुनवाई थी तो क्या उसकी सुनवाई हुई और हुई तो क्या हुआ छत्तीसगढ़ वाले मामले में, आप लोग को अपडेट चाहिए। वो सारी चीजों पर हम अभी बात करेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ एक न्यूज आप लोग सुन रहे हो कि छत्तीसगढ़ सरकार जो है ए, आम, Supreme Court में छत्तीसगढ़ सरकार ने एसएलपी जो है दायर की है, वहां पर गए हैं वो लोग BED vs BTC के मामले में। अब यहाँ पर जो है कुछ बच्चे जो बीएड के हैं उनको लग रहा है कि जिस तरह से एमपी गवर्नमेंट ने आ, सपोर्ट किया था बीएड वालों को, उस तरह से जो है बीएड वालों को छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट भी सपोर्ट कर रही है। चलिए क्या है ये पूरा मामला, इसको डिटेल से हम जानेंगे। किसके पक्ष में छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट गई है उस पर भी हम बात करेंगे। एंड साथ साथ में कल जो दो केसेस थी उसकी सुनवाई हुई है या नहीं हुई है, इस पर भी जो है हम लोग चर्चा करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर देना, जिससे जब भी कोई हम अपडेट BED vs BTC से रिलेटेड दे इमीडिएट इन्फॉर्मेशन जो है आप तक पहुंच जाए। सबसे पहले तो ये है छत्तीसगढ़ का केस जो कि Supreme Court पहुंचा है। आप लोग ये बोल रहे हो कि मैम अब छत्तीसगढ़ सरकार जो है एमपी गवर्नमेंट की तरह, अ, Supreme Court गई है और यहाँ पर भी क्या उसी तरह से होगा जिस तरह से मध्य प्रदेश में बीएड अभ्यर्थियों को बचा लिया गया, बीएड अभ्यर्थियों की नौकरी को बचा लिया गया, क्या उस तरह से छत्तीसगढ़ में भी ये मामला होगा? तो चलो पहले तो समझते हैं कि छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट जो है Supreme Court क्यों गई है। सबसे पहली बात मैं बता दूं कि हाई कोर्ट का जो डिसीजन आया था जिसमें कि, अ, हाई कोर्ट ने छह सप्ताह का समय दिया था, सिक्स वीक्स का समय मिला था गवर्नमेंट को कि वो जो है रिजल्ट निकाले और बीएड अभ्यर्थियों को हटा करके डीएलएड वालों को जो है नौकरी दे। इसकी टाइम खत्म हो रही थी, ठीक है। तो अब टाइम खत्म है और छत्तीसगढ़ सरकार अभी तक कुछ की नहीं है, तो बस उसके लिए जो है उनको वो Supreme Court गए हैं ताकि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की वजह से, ताकि वहां पर ये बताया जा सके कि अभी जो है ये मामला Supreme Court में है और हम ये मामले को Supreme Court में लेकर के गए हैं, इसीलिए अभी इस मामले में हम आगे कोई कार्रवाई नहीं कर पाएंगे जो हाई कोर्ट ने फैसला दिया है। तो यहाँ पर आप लोगों को मैं सबसे पहले बताऊं, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट अपने आप को बचाने के लिए गई है Supreme Court, ठीक। पहली बात तो ये। दूसरी चीज है कि जो उन्होंने पूरा अपना प्रेयर और सारी चीजें दी है, क्या उसमें बीएड को लेकर के जो है, अ, अग्रीमेंट या फिर बीएड को बचाने की बात कही गई है? तो उसमें एक लाइन सिर्फ मिला है हमें जिसमें एम्प्लॉयमेंट की बात हुई है कि बीएड अभ्यर्थी जिनको ऑलरेडी नौकरी मिल चुकी है वो नौकरी कर रहे हैं, तो उनका एम्प्लॉयमेंट की बात है कि नौकरी मिल चुकी है तो उन्हें हटाना, बस एम्प्लॉयमेंट की वजह से कि नहीं हटाना चाहिए। अदरवाइज ये जो पूरी तरीके से जिस तरह से एमपी गवर्नमेंट खड़ी थी बीएड अभ्यर्थियों के साथ, वैसा कुछ नहीं है। पहली बात है कि ये छत्तीसगढ़ सरकार जो है, आप देखते हैं कि पूरी तरीके से सपोर्ट में आएगी कि नहीं। इसको हम लोग पार्शियली सपोर्ट बोल सकते हैं कि बीएड अभ्यर्थियों के लिए हो रहा है। देखो, छत्तीसगढ़ वाला मामला पेचीदा इसलिए है क्योंकि इसमें जो रिक्रूटमेंट हुआ है वो 11 अगस्त के बाद हुआ है और जो फैसला दिया गया है 8 अप्रैल का, 8 अप्रैल 2024 का जो सुप्रीम कोर्ट का क्लैरिफिकेशन दिया गया है उसमें क्लियर कहा गया है कि 11 अगस्त 2023 के बाद जिनका भी रिक्रूटमेंट हुआ है उनको कंसिडर नहीं किया जाएगा। प्रोस्पेक्टिव वाले मामले को जो है इतने अच्छी तरीके से एलोबरेट कर दिया गया है, इसलिए छत्तीसगढ़ का मामला थोड़ा सा फंस रहा है। लेकिन आप लोग भी अच्छे तरीके से जानते हो कि अगर सरकार सपोर्ट करने पर आ जाती है, अगर सरकार सपोर्ट करने लगती है कि नहीं हम तो इसे नहीं हटाने वाले हैं, आ, हमारे हम आ, एक बार नौकरी दे चुके हैं तो हम नहीं हटाएंगे, ऐसा अगर कुछ कर देती है तो फिर बहुत डिफिकल्ट है। फिलहाल यहाँ पे ऐसा नहीं देखने को मिल रहा है, तो जो डीएलएड अभ्यर्थी हैं वो चैन से सांस ले सकते हैं। ऐसा अभी ऐसा कुछ नहीं है कि छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट जो है बीएड अभ्यर्थियों के लिए जिस तरह से एमपी गवर्नमेंट खड़ी थी वैसी खड़ी नहीं दिखाई दे रही है। क्लियर है। अब, अब उन पे और बा, बाकी सारी चीजें होती हैं, प्रेशर बनाया जाता है तो एक अलग है, लेकिन फिलहाल ये जो मामला सुप्रीम कोर्ट गया है, छत्तीसगढ़ सरकार अपने आप को बचाने के लिए लेकर के गई है। ठीक है, कल जो है दो दो सुनवाई छत्तीसगढ़ की होने वाली थी। हरिशंकर वर्सेस वाला केस था और नवीन कुमार वाला केस था, क्यों नहीं सुनवाई हुई? तो हमने आपको बताया भी था कि अभी जो है समर वेकेशन की वजह से कोर्ट बंद होने वाला है और समर वेकेशन की छुट्टियां लगने वाली है, तो उस समय सिर्फ अर्जेंट केसेस ही लिए जाते हैं और इसकी वजह से इन दोनों केसेस की सुनवाई नहीं हो पाई। अब इसकी सुनवाई का डेट जो है आपको समर वेकेशन के बाद देखने को मिलेगा, जब भी इसके बाद देखने को मिलेगा हम बिल्कुल आपको इन्फॉर्म करेंगे कि कब इसकी सुनवाई होने वाली है, लेकिन फिलहाल अब इन दोनों केसेस की सुनवाई नहीं होगी। हाँ, ये वाला जो केस है ये छत्तीसगढ़ वाला, state of Chhattisgarh and others versus Bhuneshwar Sahu and others, इसका आप लोग डायरी नंबर नोट डाउन कर लो क्योंकि इसमें अब बहुत सारी चीजें निकल कर आ सकती हैं। और two three five six five ये डायरी नंबर है, इसकी सुनवाई अर्जेंसी में जो है करवाई जा सकती है अगर स्टेट चाहे तो, आ, क्योंकि अर्जेंट केसेस की सुनवाई जो है ड्यूरिंग समर वेकेशन भी जो है होते रहती है, तो अगर ऐसा कुछ हुआ तो इसकी सुनवाई हो सकती है। तो इसकी सुनवाई जैसे ही कुछ होगी, डेट आएगा, ऐसा उम्मीद लग रहा है कि इसमें सुनवाई हो सकती है इस आ, समर वेकेशन के दौरान, तो जैसे कुछ भी होगा हम बिल्कुल आपको इन्फॉर्म करेंगे इससे रिलेटेड कि इसकी सुनवाई कब हो रही है, क्या चीजें इसमें निकल कर आ रही है।
कुछ बच्चे ऐसा बोल रहे हैं कि छत्तीसगढ़ जो सरकार है वो बीएड के सपोर्ट में ही गई है। देखो अभी जो चीजें सामने जो निकल कर आ रही है और खास करके उनका जो प्रेयर लगा हुआ है, जो पूरा वो लोग ड्राफ्टिंग करके ले गए हैं, उसके आधार पर ये चीजें आपको बताई जा रही हैं। लेकिन ये क्लियर तभी होगा जब पहली हियरिंग होगी, जब पहली सुनवाई होगी तो आपको अच्छे तरीके से पता चल जाएगा कि कितने स्ट्रॉन्ग तरीके से जो है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट किसके पक्ष में है। तो अभी फिलहाल नहीं कुछ कहा जा सकता है, अभी कोई भी क्लैरिटी नहीं है कि छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट जो है बीएड के सपोर्ट में है कि नहीं। इसका एक रीजन भी है क्योंकि हाई कोर्ट में तो जब ये मामला चल रहा था तो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट का यही कहना था कि अगर हाई कोर्ट को लगता है मेरिट बेसिस पे कि बीएड जो है एलिजिबल नहीं है वन टू फाइव के लिए, तो वो जो चाहे वो डिसीजन ले सकती है। तो ये चीजें जो है छत्तीसगढ़ ने ऑलरेडी क्लियर की हुई है हाई कोर्ट में। तो अब सुप्रीम कोर्ट में किस तरह से छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट रखती है ये चीजें देखने वाली होगी। इसलिए मैं बोल रही हूँ फर्स्ट हियरिंग एक बार हो जाने दो, एक सुनवाई हो जाएगी तो क्लियर पता चलने लगेगा कि ये मामला जो है किस साइड में जा रहा है। तो बीएड वर्सेस बीटीसी से रिलेटेड फिलहाल यही मामला है। एमपी वाला मामला भी, मध्य प्रदेश वाला मामला भी सुप्रीम कोर्ट पहुंचा हुआ है और उसमें डीएलएड अभ्यर्थी जो है उसको लेकर के गए हैं। हाई कोर्ट ने जो बीएड के पक्ष में फैसला सुनाया है उसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट बीएड अभ्यर्थी गए हैं। उसमें भी जैसे जो जो इन्फॉर्मेशन आते रहेगी हम बिल्कुल आपको इन्फॉर्म करते रहेंगे इसमें पूरे बीएड वर्सेस बीटीसी से रिलेटेड। तो हमारे साथ बने रहिएगा। इससे रिलेटेड कोई भी अपडेट आपको इसी चैनल के माध्यम से इन्फॉर्म किया जाएगा। Till then take care everyone.